नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आज के वीडियो में जानते हैं बालों की ग्रोथ से लेकर के डैंड्रफ तक नीम के तेल से आपके स्कैल्प और बालों की समस्याओं को जड़ से समाप्त किया जा सकता है। तो कैसे ये कार्य करता है, क्यों फ़ायदा करता है, पूर्णतः इस वीडियो में समझेंगे। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होता है, एंटी फंगल गुण होता है, एंटीपायरेटिक और एंटीसेप्टिक गुण होता है। इसमें विटामिन सी, विटामिन ई होता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, ये खनिज पदार्थ भी पाए जाते हैं। इसके साथ साथ ओमेगा थ्री, ओमेगा नाइन और ओमेगा सिक्स जैसे आवश्यक फैटी एसिड भी होता है। प्राकृतिक मॉइस्चराइजर है, एंटीऑक्सीडेंट गुण से भरपूर है, इसलिए ये हमारे बालों के लिए रामबाण औषधि की तरह से कार्य करता है। तो इसीलिए वीडियो में अंत तक बने रहना है। जानेंगे कि कैसे प्रयोग करना है, कब इसका इस्तेमाल करना है और किस प्रकार से ये हमारे बालों के लिए क्या-क्या कार्य करता है तो हमें फ़ायदा मिलता है। पूर्णतः स्टेप बाय स्टेप समझेंगे ये वीडियो। अगर आप बालों की समस्या को जड़ से समाप्त करना चाहते हैं तो पूरा ज़रूर देखिएगा। और एक काम आप सभी ज़रूर कीजिएगा जिससे हमें बेहद खुशी होगी। आप सभी वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिए। आपका कुछ मिनट या सेकंड लगेगा, लेकिन जब आप सभी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करते हैं खास करके, तो हमें बेहद खुशी होती है और अच्छी वीडियो लेकर के आने की हम कोशिश करते हैं। आइए अब समझते हैं स्टेप बाय स्टेप कि बालों के लिए सबसे पहले क्या-क्या फ़ायदा होता है, फिर समझेंगे कैसे इस्तेमाल करना है। नीम के तेल में शक्तिशाली पुनर्योजी यानी कि रीजनरेटिव गुण होता है जो कि स्वस्थ बालों के विकास को बढ़ावा देता है। नीम के तेल का एंटी फंगल गुण आपके बालों के स्कैल्प से जुड़ी परेशानियों से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। किसी भी ऑयल के साथ, जैसे कि मान लीजिए नारियल ऑयल ले लीजिए और उसमें नीम का तेल मिला लीजिए और इसे अपने बालों में और स्कैल्प पर अप्लाई कर दीजिए। बाल ठीक रखने के लिए ये बेस्ट तरीका है। हफ्ते में दो बार आप ये तरीका अपनाइए, सप्ताह में दो बार इससे मालिश कीजिए, आपको फ़र्क खुद ब खुद दिखने लगेगा। अगर आपके दो मुँहे बाल हो गए हैं तो उससे भी छुटकारा मिलेगा। जी हाँ, आप अपने दो मुँहे बालों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो हफ्ते में दो बार नीम का तेल अपने स्कैल्प पर लगाइए, इसे रात भर के लिए छोड़ दीजिए और अगली सुबह आप अपने बालों को शैम्पू से धोइए। आप इसे अपनी पसंद के किसी भी ऑयल में मिला सकते हैं, यानी कि सरसों ऑयल लगाते हैं तो सरसों में, या फिर नारियल ऑयल बालों में लगाते हैं तो उसमें आप नीम का तेल ले आइए, उसमें डाल लीजिए और आप सप्ताह में दो दिन जरूर इसका प्रयोग कीजिए। इससे आपके बाल मजबूत होते हैं और बाल चिकने भी होते हैं, चमकदार भी होते हैं। नीम के तेल में आवश्यक फैटी एसिड और ट्राइग्लिसराइड्स होता है जो कि आपके बालों में चमक ला देता है। चिकनी और चमकदार बालों के लिए अपने शैम्पू में नीम का तेल मिला लीजिए। अपने बालों पर शैम्पू जब आप अप्लाई कर रहे हो, बाल धोने के लिए जा रहे हो, तो इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। गर्म पानी से अपने बालों को धोइए। गर्म से यानी कि आपको कुनकुने पानी से धोना होगा, राहत मिलेगी। अगर मान लीजिए बालों में डैंड्रफ हो गया है तो नीम के तेल में एंटीबैक्टीरियल गुण भी होता है जो आपके बालों में डैंड्रफ से लड़ने में मदद कर देता है। हफ्ते में दो बार नीम का तेल अपने स्कैल्प पर और बालों पर लगाइए। एक अच्छी सिर की मालिश से ब्लड सर्कुलेशन आपका बेहतर हो जाता है। आप अपने रेगुलर तेल में नीम के तेल को दो से तीन बूंद मिला लिया कीजिए हर रोज और अप्लाई किया कीजिए, इससे आपको बहुत फायदा होगा। अब मान लीजिए कुछ लोगों को समस्या होती है एक्जिमा और डर्मेटाइटिस की, तो इससे भी राहत मिलता है। एक्जिमा के कारण खुजली और स्कैल्प का सूखापन हो जाता है। नीम का तेल आवश्यक पोषक तत्वों के साथ बालों को पोषण देता है, जो कि आपको खुजली से छुटकारा दिलाता है। नीम का तेल अपने बालों में लगाएं और रात भर उसको छोड़ दें। अच्छा नतीजा अगर पाना चाहते हैं तो अपने बालों की जड़ों से लेकर के छोर तक अच्छे से हल्के हाथ से मालिश करें। ध्यान रखें हल्के हाथ से करना। अगली सुबह बाल को शैम्पू कर लीजिए, शैम्पू से धो लीजिए। इसके अलावा ये हेयर कंडीशनर के रूप में भी कार्य करता है आपके बालों के लिए। बस आप इसके लिए पाँच से छः बूंद अपने ऑयल में मिला लीजिए, नारियल ऑयल में मिलाइए और लगा लीजिए। इससे आपके स्कैल्प की मालिश भी बहुत अच्छे से हो जाएगी। अब ये लाभ सारे मिलेंगे, लेकिन कैसे इसको अप्लाई करना है खूबी इसमें है। आइए जान लेते हैं कैसे आप अप्लाई करेंगे। नीम के तेल को अपने बालों पर लगाने के आपको दो तरीके हैं। रात को लगा करके छोड़ दीजिए, रात भर के लिए तेल लगा लीजिए और शैम्पू कर लीजिए। दूसरा तरीका ये है, अपने बालों में नीम का तेल लगाने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आप इसका कितना सुरक्षित इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम के तेल की खुराक के बारे में जानना है आपको तो वो दूसरे एपिसोड में हमने बताया हुआ है। हाँ, इसमें साइड इफेक्ट ज़रूर बता देंगे कि कैसे आपको बचना है, वो भी अंत में बताते हैं। पहले आपको बताते हैं कि रात भर लगे रहने देना है तो कैसे इस्तेमाल करना है। सबसे पहले अपने बालों को गीला कीजिए ताकि यह तेल की नमी को अवशोषित यानी कि एब्जॉर्ब कर सके। इसके बाद अपने बालों में कंघी जरूर कर लीजिए। जब आप अपने बालों की मालिश करते हैं तो यह टूटते या उलझते नहीं हैं, कंघी करके रखेंगे तो। अपनी उंगलियों से अपने सिर की मालिश करना शुरू कीजिए। उंगलियों के अगले भाग में ऑयल लगाइए और उससे मालिश कीजिए स्कैल्प पर। सबसे पहले अपने हाथ में तेल लीजिए और बालों के छोरों तक आपको लगाना होगा, ध्यान रखिएगा, फिर नीचे तक लगाते जाइए। कंघी के चौड़े हिस्से के साथ फिर से आप बराबर रूप से तेल को फैला भी सकते हैं, चाहे तो उंगलियों के जड़ से लगा सकते हैं या फिर आप कंघी के मदद से भी लगा सकते हैं। रात भर अपने बालों में तेल को लगा रहने देना है और अगले दिन आपको शैम्पू करना है। दूसरा तरीका है तेल लगाइए और शैम्पू कीजिए। जी हाँ, नहाने से एक घंटे पहले अपने बालों में तेल लगा लीजिए। अपने तौलिए को गर्म पानी में भिगो लीजिए। इसके बाद भीगे हुए तौलिए से अपने बालों को लपेट लीजिए, ढक दीजिए। इससे बहुत फायदा होता है। दो से तीन मिनट तक आप इंतजार कीजिए। प्रोसेस को दो तीन बार दोहराइए, यानी कि तौलिए वाले प्रोसेस को। तेल तो आप एक ही बार लगाएंगे, बस आपको तौलिए वाले जो प्रोसेस है उसको थोड़ा सा कंटिन्यू करना है दो से तीन बार। इसके बाद आपको अपने बालों में शैम्पू कर लेना है। इससे आपके बालों को ये सारे लाभ मिलेंगे जो हमने आपको इस video में बताए हैं। अब थोड़ी सी सावधानियां समझ लीजिए, इसे ही आप साइड इफेक्ट भी कह सकते हैं। नीम का तेल हंड्रेड परसेंट नेचुरल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है, ये तो याद रखिए। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप एक बार में नीम के तेल की कम मात्रा लगा सकते हैं। आप इसे एक कैरियर ऑयल के साथ मिला लेते हैं और हफ्ते में दो बार लगाते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहता है। यानी कि आप किसी भी अपने पसंद के ऑयल में मिला लीजिए इसके चार बूंद को हर रोज़, दो से चार बूंद को, और अप्लाई कीजिए तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहता है। हाँ, सेंसिटिविटी टेस्ट आप कर सकते हैं, कान के पीछे आप लगा लीजिए या स्किन पर एक दिन कहीं लगा लीजिए, देखिए आपको कोई फ़र्क तो नहीं पड़ता है ना। फिर इसके बाद अगले दिन से कंटिन्यू कर लीजिए। ये बहुत बेहतर तरीका है। नीम का तेल बहुत फ़ायदेमंद होता है आपके इन्फेक्शन से लेकर के आपके डैंड्रफ तक या जिनके बालों में जुएं हो जाती हैं, इन सभी समस्याओं से आपको राहत दिला देता है और आपके बालों की ग्रोथ अच्छी कर देता है, दुमुहे बालों को ख़त्म कर देता है। I think आपको वीडियो पूर्णतः समझ में आ गई होगी। अगर कहीं पर अगर सवाल रह गया हो आपके मन में या कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट्स के माध्यम से लिख भेजिएगा, हम आपको उस पर ज़रूर बता देंगे। या फिर आपकी हेल्थ से रिलेटेड कोई और समस्या है तो ज़रूर लिख भेजिएगा, उस टॉपिक पर भी आपके लिए वीडियो बना देंगे। और अगर ये कुछ भी ना हो तो भी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, क्योंकि आपका कमेंट हमें बेहद खुशी देता है जब आप सभी कमेंट करते हैं और लाइक शेयर करते हैं तो सो प्लीज़ कर दीजिएगा। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे JIWAN JINE KI KLA चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए चैनल को SUBSCRIBE करके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।